ओके जी, हमारा ये वाला लेक्चर जो है Python के operators के बारे में, हमने कल भी operators देखे थे, लेकिन आज वाले operators जो हैं वो थोड़े से डिफरेंट है। मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। यहाँ पे हम एक फाइल बनाते हैं, एक और नंबर तीन zero three underscore operators more. मैंने मोर इस वजह से लिखा है, ये मोर वो वाला मोर नहीं है, it means ज्यादा, ठीक है। मैं यहां से इसको बंद इस वजह से कर लेता हूं ताकि स्क्रीन आपके पास बड़े वाली आए, ठीक है। ओके, operators क्या होते हैं? Operators आपने सुना होगा जब मैथमेटिक्स में हम जमा मनफी या जिसको हम प्लस माइनस डिवीजन मल्टीप्लिकेशन, फिर आपके पास रिमाइंडर होता है, इस तरह की काफी कैलकुलेशंस होती हैं होती हैं जो आप करते हैं आजकल, ठीक है। काफी लोग जो है कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं। मैं मिसाल देता हूं आपको, suppose x is equal to आ गया भाई मैथमेटिक्स, मैथ आ गया है, जहां पे सारी जिंदगी हम यही सुनते हैं suppose x is equal to this. अब आपको उसका data science में यूज पता चलने लगा है। आपने मैथमेटिक्स तो पढ़ी होगी, but now we are going to use that in data science. एक मैथ में x जो है हमारे पास पंद्रह है, मैंने y को एक वेरिएबल में रखा, इसको रख दिया चार, फिर मैंने z रखा तीसरा वेरिएबल, इसके अंदर मैंने रख दिया पांच इशारिया पांच। पहला क्या है जी हमारा वेरिएबल की टाइप या डेटा टाइप जो वेरिएबल के अंदर है, इंटीजर, सेकंड भी integer, third one is float. मैं बार बार इस वजह से बता रहा हूं ताकि आपको ये याद हो जाए। अब इसको रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, आपने सिर्फ बार बार बोलना है, आपको याद हो जानी है चीजें, ठीक है। अब यहां पे एक्स वाई जी के ऊपर हम ऑपरेशन परफॉर्म करने लगे हैं, ठीक है। स्टार्ट करें जी। सबसे पहली चीज हम यहां पे एडिशन करेंगे इनकी। आपको पता है एडिशन कैसे होती है, प्रिंट करना है हमने और प्रिंट के साथ लिख देना है एक्स प्लस वाई। यहां पे मैं इसको प्रिंट करके रन करता हूं, आप देखें यहां पे हमारे पास एक्स और वाई पंद्रह जमा चार उन्नीस आ गया। सादा एग्जाम्पल है, इजी है, जमा करने का आपको पता है कैलकुलेटर में भी की जाता है, लेकिन there is something that you should know. ये स्पेसेस इसमें मैटर करती हैं कि नहीं करती, we will check now. मैं इसकी स्पेस को रिमूव करता हूं और इसको प्रिंट करता हूं, डजंट मैटर, उन्नीस का जवाब उन्नीस है। ये भी स्पेस मैं रिमूव करता हूं, डजंट मैटर, उन्नीस का जवाब उन्नीस ही है। यहां पे मैं एक स्पेस डाल देता हूं, डजंट मैटर, कोई मसला नहीं बन रहा इसको। समझ आई बात की? क्यों? क्योंकि ये इंटीजर हैं और इंटीजर्स की जब ऑपरेशंस चलते हैं तो इनमें कोई फर्क नहीं आता। अब यहां पे मैं एक और स्ट्रिंग बनाता हूं, a is equal to A A M M A R, अपना नाम मैं लिखता हूं यहाँ पे, बल्कि अपना नाम नहीं, प्लेटफॉर्म का नाम लिखते हैं codanics, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं करने लगा हूं।
प्रिंट, प्रिंट क्या करें जी, ए, लेट्स सी क्या बनता है नीचे। हमारे पास codanics एज इट इज लिखा आ रहा है, ऐसे ही है जी। अब यहाँ पे अगर मैं इस कोटेशन मार्क के बाहर स्पेस डालता हूं कोई फर्क नहीं पड़ा। जैसे कोटेशन मार्क के अंदर स्पेस आनी है आपको यहां पे फर्क नहीं नजर आ रहा, क्यों? क्योंकि there is no character on the other side. यहां पे डालते हैं फौरन से आपके पास स्पेस एक करेक्टर की फॉर्म में आ जाना है, ठीक है। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं कि स्ट्रिंग्स के अंदर खाली जगह भी एक स्ट्रिंग का करेक्टर ही है। कैसे? जब आप लिखते हैं माय नेम इज, मैं खान तो नहीं कहूंगा यहाँ पे, लेकिन माय नेम इज अमार, ठीक है, या मैं यहां पे लिखता हूं we are learning coding with Python at Codanics, ये मैंने लिखा है। मैं आपको मिसाल देता हूं यहाँ पे स्ट्रिंग के साथ क्या होता है। ये मैंने लिख दिया। अब आपको पता है कि स्पेसेस होंगे तो हम इस चीज को समझ पाएंगे। अगर मैं स्पेसेस रिमूव कर दूं तो खिचड़ी नहीं बन गई, सिर्फ एबीसी लिखी आ रही है, ठीक है। इस वजह से स्पेस जो है स्ट्रिंग का पार्ट है और स्ट्रिंग के अंदर आपके पास स्पेसेस का मकसद पूरा होता है। फॉर एग्जाम्पल स्ट्रिंग के अंदर अगर स्पेसेस नहीं है तो स्ट्रिंग को डिफाइन करना मुश्किल हो जाता है। हाँ, अक्सर औकात आपको स्पेसेस ना भी दें तो कोई मसला नहीं है जब सिंगल वर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। तो स्ट्रिंग के अंदर स्पेसेस कोटेशन मार्क के अंदर मैटर करती हैं। यहाँ पे एक्स के पीछे, अ, 5.5 के पीछे 4-5 भी स्पेसेस मैं दे दूं उसका जवाब 19 ही रहना है, ठीक है। पहली चीज ये हमने एडिशन की है। आपका टास्क ये है, मैं यहां पे b इज इक्वल टू मैं लिखता हूं पाकिस्तान। आपने अगर हम इसको for example print a plus b करते हैं तो जब हम स्ट्रिंग को जमा कर रहे हैं तो आंसर क्या आएगा हमारे पास? मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूं जी, क्या आएगा आंसर जरा कीजिएगा इसे ताकि मुझे पता चल जाए आप लोग मेरे साथ साथ काम कर रहे हैं। बहुत आसान है, ये कंफर्म करने के लिए था कि आप काम कर रहे हैं मेरे साथ। क्या है जी, codanics पाकिस्तान, ऐसे ही है। इसका मतलब जब हम स्ट्रिंग को जमा करते हैं तो वो करेक्टर्स जमा हो जाते हैं, क्योंकि नंबर के, अच्छा 15 में 4 जमा करें तो 19 है, codanics में पाकिस्तान जमा करेंगे तो codanics पाकिस्तान हो जाएगा। समझ आई बात की?
क्योंकि करेक्टर्स जो हैं स्ट्रिंग के एबीसी जमा नहीं होती। ये नहीं होगा सी के ऊपर पी जमा हो जाए और ये डिफरेंट किस्म की चीज बन जाए, ऐसा नहीं होगा। तो इस तरीके से जितने operators हैं वो डेटा टाइप की बेस पे लगते हैं। अगर इंटीजर है तो उसका आंसर उस तरीके से आएगा, अगर वो फ्लोट नंबर है तो उसका आंसर उस तरीके से आएगा। इसको बोलते हैं कॉन्कैटिनेशन। कॉन्कैटिनेट हो जाती है चीज, यानी कि जमा हो जाती है। एक चीज यहां से आई, एक चीज यहां से कॉन्कैटिनेट हो गई। बड़ी अच्छी मिसाल देने लगा हूं आपको, आपके जहनों में ये एक दफा ना क्या उसे बोलते हैं यार, वो इंग्रेव कर जाएगी इंशाल्लाह। ट्रेन के डब्बे जुड़ते देखें, जुड़ते देखे हैं ना, that what concatenation is. अगर वो ऐसे जुड़ रहे हैं तो जाहिर बात है इस तरीके से कॉन्कैटिनेशन है, ठीक है। स्टैकिंग भी एक होती है, वो हम बाद में पढ़ेंगे। कॉन्कैटिनेशन की समझ आ गई आपको? ये codanics के आगे ट्रेन का ये वाला डब्बा जुड़ गया, codanics के लास्ट साइड पे अगले का पहला, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी कॉन्कैटिनेशन होती है। बाय the way, हम इंटीजर्स के ऊपर बात कर रहे थे, हमने यहाँ पे एक्स और वाई के ऊपर प्लस का साइन लगा के ये वाले performance the, and now we have this result. जो लोग बार बार ये पूछ रहे हैं यूट्यूब के ऊपर कि जूम का लिंक कैसे मिलेगा, जूम के लिए आपको रजिस्टर करवाना पड़ेगा, जिसका रजिस्ट्रेशन का लिंक मैंने पिन किया हुआ है चैट में, you can see that one. अब हम करते हैं माइनस। यार सिंपल से हैं ये तो, आप बच्चे भी कर सकते हैं सारे के सारे। पंद्रह में से चार निकालें, मतलब प्रिंट एक्स माइनस वाई, यही है ना। पंद्रह में से चार निकालें, एक्स माइनस वाई कर दें, इसको मैं रन करता हूं तो मेरे पास लास्ट आंसर आ गया ग्यारह। सिंपल है, कोई मसला तो नहीं हुआ। अच्छा, हम इंटीजर में से इंटीजर निकाल रहे हैं तो हमारे पास आंसर भी इंटीजर आ रहा है, ठीक है। Is it possible to minimize float number from integer? Let's do it. Print x minus z, जिसको हम z बोलते हैं। Let's see. तो हमारे पास आंसर फौरन से 9.5 आ गया। इसका मतलब यह है कि इंटीजर में से फ्लोट को माइनस कर सकते हैं, हमारे पास आंसर क्या आएगा? क्या आएगा? फ्लोट, फ्लोट नंबर आएगा आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास चीजें जो हैं वो चेंज होती हैं। अच्छा, ऑपरेटर की आपको समझ आ गई। अगर मल्टीप्लीकेशन करनी है तो कौन सा साइन हम यूज करते हैं? मैं अब आपको कॉपी पेस्ट करके दिखाने लगा हूं। ये मैं ऊपर वाला x माइनस वाई वाला कॉपी करता हूं, यहां पे करता हूं पेस्ट, और इधर आपने एस्टेरिक लगाना है तो मल्टीप्लीकेशन हो जाएगी। Let's run this. साठ, बारह पांच बार साठ, बारह कम बारह, बारह दोनों चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह बारह चौके अड़तालीस, बारह पांचा साठ। ये पंजाबी तरीके से है। अ, मुझे मेरे दोस्तों ने बताया कि पश्तो में डिफरेंट से पहाड़े होते हैं। urdu में तो वो जारी बात है, अ, वो इंग्लिश में जैसे होता है टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर वैसे होंगे, और वो थोड़े से सैंडविच टाइप होते हैं, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। यकीन माने पीएचडी कर लिए, लेकिन हुण भी बारह पंजा साठ का जो मजा है ना वो नहीं है, ट्वेल्व मल्टीप्लाइड बाय फाइव का वो मजा नहीं है। बाय the way कहते ये हैं कि जब आप मैथमेटिक्स कर रहे हो तो अपनी नेचुरल लैंग्वेज जो आपकी है जिसे मदर टंग बोलते हैं उसमें सोचें, उससे आसानी होती है। और ये जर्मन, इटालियन और बाकी लोग मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में अगर थोड़े से कम हो ना तो ये उंगलियों पे गिनने लग जाते हैं। वैसे चाइनीज अपनी आ ई सा सू ला करके गिनते हैं। So we can do that as well in our mother tongue. So ये बताने का मकसद ये है कि जब भी आप कैलकुलेशन कर रहे हो, think in your mother tongue, और ऑब्वियसली आप करते भी हैं। अब हम करते हैं जनाब अगला साइन जो है डिवीजन का। वो जारी बात है जो कैलकुलेटर पे बटे का निशान है उसको डिवीजन बोलते हैं। लो जनाब बारह, हमारे पास जो था पहला था जी बा-, पंद्रह डिवाइडेड बाय चार, तो ये बेसिकली पंद्रह बाय चार हमने किया था जिसका आंसर सिक्सटी आया था। मैं बारह बारह करता रहा हूँ। सो अगर आपको लगता है कि ये एरर थी तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा जो लाइव सुन रहे हैं, that shows you are actually listening to me. By the way, अब हमने पंद्रह को चार पे डिवाइड किया तो हमारे पास आंसर आ गया तीन इशारिया पचहत्तर, थ्री पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। अच्छा, यहां तक तो ऑपरेटर सभी को याद है। ये हो गया जी एडिशन का। दूसरा क्या था? सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन बहुत औखा नाम है। तीसरा है जी, नहीं, तीसरा भी सब्ट्रैक्शन ही था। चौथा हमारे पास क्या था? मल्टीप्लिकेशन। पांचवा हमारे पास था डिवीजन। हाँ जी, अगर मैं एक ही लाइन में सब कुछ लिखूं तो कौन सी चीज पहले रिजॉल्व होगी? मैं यहां पे लिखता हूं प्रिंट एक्स, मैं इसको थोड़े से स्क्रीन को छोटा कर लूं वरना ये मुझे सजेशन वाला जो काम है ना ये खराब कर रहा है बार बार। X minus z multiplied by four divided by y and then plus three. इसका मुझे आंसर बताइएगा कितना आएगा ये वाली चीज का। X minus z multiplied by four divided by y plus three. और दो रूल्स इसमें यूज होते हैं, एक डिमास है, दूसरा पैमडास है। डिमास का पता होगा, division, multiplication, addition and subtraction. दूसरा है पैमडास। ये मैं दोनों रूल्स यहां पे लिखने लगा हूं, डिमास का rule and then the second one is PEMDAS. इसको मैं बेसिकली बोलता होता हूं पेमदास, प्रेमदास से। एक और होता है जिसको बोडमास बोलते हैं, ठीक है। तो ये रूल्स आपको पता होने चाहिए। ये तीनों रूल्स आपकी असाइनमेंट में हैं, आपने इसको देखना है और आपने ये फाइंड आउट करना है कि पाइथन किस रूल के ऊपर ये सारा कुछ करता है। सही है। ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है, मुन्नी सी, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इसका आंसर है बाय द वे, ठीक है। ये तो हो गया arithmetic operators. ये जो हमने पढ़े हैं ये हैं arithmetic operators.
Arithmetic operators, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं जी दूसरे operators की तरफ जिनका नाम है comparison operators. Comparison operators, comparison operators क्या होते हैं? हम दो चीजों को चेक करते हैं, ठीक है। लेट्स सी, मैं दोबारा से एक्स, वाई और z को कॉपी करता हूं, यहां पे प्रिंट करता हूं, और मुझे अब ये बताएं, अगर मैं एक्स को यहां पे 12 लिख दूं, वाई को 3 लिख दूं और इसको 5.2 लिख दूं, तो कौन सी एक्स की वैल्यू comparison ऑपरेटर में गिनी जाएगी? दिस वन और दिस वन? 15 गिनी जाएगी या 11? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये आपने कोडिंग के अंदर ये चीजें सीखनी है। पहली वाली गिनी जाएगी या दूसरी वाली? पहली वाली है 15, सेकंड वन है 11। हम क्यों ना पाइथन से ही पूछ लें, क्या ख्याल है? और फिर आज इसको दलील के साथ हम क्लियर भी कर लेते हैं। ये मैंने इसे रन किया, एंड पे मेरे पास आया 11। अब एंड पे मेरे पास 11 आया, इसका मतलब ये है कि ये वाले ना बीच में मसला कर रहे हैं, मैं इनको कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। ये प्रिंट जितना भी हमने किया मैं इनको कमेंट आउट कर रहा हूँ कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश से। अब हमारे पास आंसर क्लीन चिट में आएगा 11। क्यों ऐसा होता है? जब भी आप ऊपर से नीचे जा रहे होते हैं ना, अगर आप सेम वेरिएबल का नाम दे देंगे, यानी कि एक्स पहले दिया हुआ है आप दोबारा से दे देते हैं, तो पिछले वाला रिमूव होके नया वाला अपडेट हो जाता है। इस तरीके से आप अक्सर औकात वेरिएबल के नेम्स को अपडेट भी करते हैं, ठीक है। और जब ये हम अपडेट करते हैं वेरिएबल के नेम को, इसका फायदा होता है। इसकी एक और मिसाल देता हूं, हमारे कल्चर में बड़ी चल रही है। एक्स का यहाँ पे सॉफ्टवेयर खराब हो गया था, यहाँ पे क्या हुआ, एक्स के सॉफ्टवेयर को अपडेट हो गया, ठीक है। तो हम बेसिकली पुरानी चीजों से जब नई की तरफ लेके जाते हैं तो उसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहे होते हैं, जिसको हम डेटा अपडेट भी बोलते हैं, या वेरिएबल की इंफॉर्मेशन को अपडेट कर रहे हैं, ठीक है। समझ आ गई बात की। इसी तरह वाई भी चेंज हो गया और ये भी। अब comparison ऑपरेटर की बात करते हैं। मुझे बताएं यहां में एक्स बड़ा है या वाई बड़ा है? एक्स की वैल्यू ज्यादा है या वाई की? एक्स की ज्यादा है। अब आप एक और बात पे गौर करें, अब मुझे बताएं कि ये दोनों वैल्यूज सेम वेरिएबल की हैं या डिफरेंट वेरिएबल्स की?
डिफरेंट वेरिएबल्स की हैं। बात गौर से सुनिएगा, ऊपर भी एक्स लिखा है, नीचे भी एक्स लिखा है। याद करें मैंने वेरिएबल्स के अंदर आपको बताया था do not use capital letters, उसकी रीजन ही ये थी, गलती से आपने कैपिटल यूज कर लिया ना, आगे आपने भूल जाना वो कैपिटल था या स्मॉल था। अब मैंने जानबूझ के कैपिटल लगाया है और ये स्मॉल लगाया है, ठीक है। इससे क्या हुआ, कैपिटल वाला कैपिटल वाले वेरिएबल में होगा, ये स्मॉल वाले में होगा। सो हमारे पास दोनों वेरिएबल्स सेपरेटली स्टोर होंगे, अपडेट नहीं होगा। समझ आई बात की? इस वजह से मैंने रूल्स पहले आपको बताए हैं और यूजुअली ये प्रैक्टिस से आते हैं, ठीक है। इस वजह से हमने उसको स्मॉल लेटर में लिखा। अब समझ आई क्यों लिखना है स्मॉल लेटर में, कोई मसला तो नहीं ना, ठीक है। एक और चीज, x इज इक्वल टू पंद्रह, मुझे बताएं कि ये दोनों सेम है? अब दोनों सेम है। अगर मैं यहां पे इतनी ज्यादा स्पेस डाल दूं फिर भी सेम है, फिर भी सेम है। दीज स्पेसेस डजंट मैटर, आप क्लोजली लगा लें इस तरीके से या दूर दूर लगा लें, ये इक्वल के इस साइड पे इस साइड पे होना चाहिए। अच्छा, स्पेस तो हमने लगा दी, अब बताएं तो मैंने अंडरस्कोर लगा दिया स्पेस की जगह पे, अब दोनों सेम है या डिफरेंट है? डिफरेंट है। क्यों? क्योंकि अदर देन स्पेस कोई भी करेक्टर आएगा वो उस चीज को चेंज कर देगा। समझ आ गई बातों की? ठीक है, कोई मुश्किल तो नहीं है ना प्रोग्रामिंग? मैं तो सिर्फ कैलकुलेटर से स्टार्ट करवा रहा हूं, अभी प्रोग्रामिंग स्टार्ट ही नहीं हुई। ऐसे कहते कहते मैंने चालीस दिन में आपको सिखा देनी है इंशाल्लाह, ठीक है। लेट्स सी, ये जो लोग टेक लगा के बैठे ना, मैं बैठ गया फिर तुसी पढ़ लिया समझो, सो टेक छोड़ के बैठे जरा। ओके, नाउ हम क्या करने वाले हैं, comparison ऑपरेटर। आपको पता है यहाँ पे x बड़ा है y से, let's see that x is greater than y। By the way इस साइन का तो पता है ना, ग्रेटर देन का, किसको नहीं पता इस साइन का, ग्रेटर देन के साइन का? चलो आपको आज एक चीज बता देता हूं कि ग्रेटर देन के साइन को किस तरीके से आप देख सकते हैं। ये ग्रेटर देन का साइन ऐसे बनता है, ठीक है। अगर आप हर कोने को एक नुक्ता तसव्वुर करें, इसको सेंटर में से डाइसेक्ट कर लें, जिस साइड पे दो नुक्ते आ रहे हैं उस साइड से इसे बोला जाता है ग्रेटर देन, ठीक है। अगर ये ऐसे साइन होता तो एक नुक्ता ये बनता है, एक ये बनता है और एक ये बनता है। इसको डाइसेक्ट करें तो जिस साइड पे एक नुक्ता आ रहा है दैट इज लेस देन, अगर इस तरीके से होगा this is less than, this is greater than. Hopefully आपको समझ आ गई होगी बड़े अच्छे तरीके से। ये किसी उस्ताद ने मुझे समझाई थी, मुझे नाम याद नहीं है, जाहिर बात है वो तब के दौर की है जब पढ़ने को दिल नहीं करता होता था। सो बाय द वे ये आपके समझ आ गई होगी। ओके, ये ग्रेटर देन लगाया। अब पाइथन से पूछते हैं ग्रेटर देन लगाया हमने, x is greater than y, वो कहता सही कह रहे हो भाई, ट्रू, फिट है बस, जान दे।
समझ आई बात की? तो इस तरीके से आप इसको बोलते हैं comparison ऑपरेटर या conditional operators. पहला हो गया ग्रेटर देन, दूसरा करते हैं प्रिंट, हम कहते हैं x is less than z, उसको दोबारा से लगाते हैं, वो कहता नहीं भाई ये गलत है, False. क्यों? क्योंकि x की वैल्यू 11 है, z की 5.2 है। ठीक है, समझ आ गई बात की? एक लेस देन एक ग्रेटर देन। अब मैं बताता हूं आपको इक्वल टू का मकसद। X is equal to z। एक बात याद रखें, ये वाला इक्वल टू हम कहां पे यूज करते आए हैं, जहां से हमने लेक्चर आज का स्टार्ट किया है, वेरिएबल्स के अंदर। ऐसे ही है, x is equal to 15। इसका मतलब है Python के अंदर सिंगल इक्वल टू का मतलब है to develop a variable, to make a variable. समझ आई बात की? इसका मतलब क्या है कि जब हम दोबारा से इसको x is equal to z करेंगे तो ये z के इक्वल हो जाएगा और ये डिफरेंट आंसर देगा। Let's try this. इसने हमें एरर दे दिया कि यार ये वाला आर्गुमेंट आपका ठीक नहीं है, x is equal to z। क्यों? उसकी रीजन मैं आपको बताता हूं। उसकी रीजन ये है कि जब आप comparison ऑपरेटर लिखते हैं तो डबल इक्वल टू लगाते हैं, which literally means equal to. अब ये conditional ऑपरेटर बना है, ये comparison ऑपरेटर। अब क्या यहाँ पे x z के इक्वल है? आप देख के बताएं तो 11 और पांच इशारिया दो बराबर है? नहीं। लो जनाब False आ गया। अब समझ आई डबल इक्वल टू क्यों आता है? कोई मुश्किल तो नहीं है ना प्रोग्रामिंग में, भी परेशान हुए फिर सारे। Let's do it another time. ये तो हो गया इक्वल टू। क्यों प्रोग्रामिंग में डबल इक्वल टू को इक्वल टू कहा जाता है? अगर मैं कहूं कि x z के इक्वल नहीं है तो वो भी तो एक कंडीशन होनी चाहिए। वो कंडीशन होती है print x exclamation sign equal to z। ये एक्सक्लेमेशन साइन का तो पता है ना, मैं इसको आपको बड़ा करके दिखाता हूं क्योंकि अक्सर औकात लोग मोबाइल पे सुन रहे होते हैं लेक्चर, तुसी नहीं देख लो पीसी ध्यान दें, मुझे आप लोगों का ख्याल है। इसको बोलते हैं एक्सक्लेमेशन साइन और इसको लिटरली बोला जाता है not equal to. This means not, this means equal to. अब समझ आई? इसका मतलब ये है कि यस इक्वल टू, अगर लिटरल मीनिंग में, अ, इसकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देखी जाए तो इसका मतलब है not equal to. तो जाहिर बात है हम कहते हैं एक्स बराबर नहीं है उसके जी के, वो कहता है ठीक है आप सही कह रहे हो बॉस, बिल्कुल ठीक, it's not equal to z। समझ आ गई जी इस comparison ऑपरेटर की? ये चार operators आपको समझ आ गए। अब मैं आपको एक और ऑपरेटर बताता हूं। अगर मैंने दो operators इकट्ठे लिखने हो, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट और मैं कहता हूँ x is, मैं इसको थोड़ा सा स्क्रीन को छोटा कर लूं, मैं यहाँ पे कहता हूं इसे x is greater than z, ये मेरे पास इसका आंसर क्या आता था, ट्रू है। ठीक है, मैं इनको कमेंट आउट करता हूं। अब मुझे बताएं यहां पे अगर मैं एंड लिखता हूं y is less than x, तो क्या ये कोडिंग मैंने सही की है? और एक ही लाइन में दो कंडीशंस को हम लिख सकते हैं या नहीं? चला के देखें, मेरे पास इसका जवाब आ रहा है गलत, वो कह रहे हैं एरर है, and this is a kind of syntax error. अब इसको कैसे रिजॉल्व करना है, कैसे रिजॉल्व करेंगे इसको? मुझे लोग कह रहे हैं जी डबल एंड यूज कर लें, मैं डबल एंड लिखा है उसने वैसे गलती निकाल दी है मेरी, ये भी एरर आ रही है। फिर लोग कह रहे हैं यहाँ पे ये वाला ऑपरेटर यूज करें, पाइप ऑपरेटर इसे बोला जाता है, इसमें भी एरर आ रहा है। फिर कह रहे हैं ये यूज करें, ये करता हूं तो मेरे पास ये चीज आ रही है। मकसद ये है आपकी छोटी सी असाइनमेंट का जो इजीली मिल जाएगी if you want to do. ये जो मैंने comparison operators लगाए हैं ना सेपरेट, आप एक ही लाइन ऑफ कोड में कैसे लगा सकते हैं उन्हें, ठीक है। ये छोटी सी असाइनमेंट है और मैं यहाँ पे लिखने लगा हूं how to combine two comparison operators in one line of code, two और मोर इसको बोल देते हैं, ठीक है। बहुत आसान है और परेशान होने वाली बात नहीं है, इस तरीके से आपको operators समझ आ जाएंगे, राइट जी। Operators की समझ आ गई यहां तक। Obviously there are many other things to, uh, think about this. Conditional operators, comparison operators क्या होते हैं, किस वजह से होते हैं, कैसे हमने देखने हैं, we will see that, ठीक है। अवाम कह रही है कोमा यूज करें, जो भी यूज करना है आपने खुद से ढूंढना है, and then we will see. अब ऑपरेटर के लेक्चर के बाद अगले लेक्चर की तरफ चलते हैं और अगला लेक्चर होगा हमारा डेटा टाइप्स का, जो हमने पहले भी पढ़ी है, सिर्फ रिपीट मैंने करवानी और एक आधी चीज आपको नहीं बतानी।